और ये जो हमारे सामने तस्वीरे भी दिखाई दे रही हैं जरा ध्यान से देखें ये हर्कुलिस जिसको हमने अमेरिका से एक्वाइर किया सुमित मेरे सयोगी मेरे साथ जुड़े हुए सुमित ये वो ही खतरना के एरक्राफ्ट है जो दुनिया वर में जाना जाता है और इस लंबे समय की चुनाथियों को देखा जाए तो उस लिहास से अगर आप डिफेंस और स्ट्राटिजिक पर्स्पेक्टिव से देखे तो आप मानिए कि इसकी तयारी बहुत पहले करीबं 10 साल पहले अगर कहे जाए कैसे हम अपने सिविल इंफ्रस्रक्शर को अपने आर्मी को अपने लेटेस एक्यूपमेंट के साथ मर्ज करें ताकि हमारी शमताएं और जादा बढ़ जाएं यही तैयारी की गए तीसरा मौका है जब यूपी के अंदर पहले दिल्ली से आगरा फिर आगरा से लखनाव एक्स्प्रेस वे के उपर उतारा कर तीसरा मौका है कि हम इ जानी उत्राखंड हमारी जो एलेसी का इलाका पड़ता है उसके भी बेहत करीब है तो आने वाले वक्त में अगर हमें बड़े ऑपरेशन चलाने पड़े हमें अपने जादा अपने जवानों को यह स्पेशल फोर्स को भेजना पड़े तो उसके लिए भी यह बहुत मदद जेट एर स्प्रेड फाइटर जेट के जो एर स्ट्रिप से होटान में उनके पास है नेक्स चेंज करें नगारी अगुंसा शिंगात से पीस एरपोर्ट नेक्स लासा गुंगार न्यांगची मेंलिंग यह उनके एरपोर्ट से जहां पर यह उनके एर स्ट्रिप से जहां प पाकिस्तान के अगर बात की जाए, पेशावर इसलामबाद मोटरवे म1, म2 मोटरवे इसलामबाद लाहॉर, ये पाकिस्तान के हमारे साथ, ये हमारे पास डीटेलिंग है.